आईए आज आपको लेकर चलते हैं धुश मेश्वर मंदिर के सफर पर श्री धुश मेश्वर महराष्ट्र में और अंगाबाद के नस्दीक दौलताबाद धुश मेश्वर मंदिर में साल भर हर सुमवार को विशेश पूजा होती है परंतु श्रावन मास में यहां की महत्ता और भी बढ़ जाती है यहां श्रावन के तीसरे सुमवार को नारायन बली, नाग बली और काल सर्प दोश निवारन पूजा की जाती है निसंतान दमपत्ती यहां विशेश पूजा कर संतान प्राप्ती के मनुकामना भी करते हैं इस जोतिर लिंग के विशे में पुराणों में ये कथा वर्णित है दक्षिन देश के देवगीरी परवत के निकट सुकर्मा नामक ब्रामन अपनी पती-पराएन पत्नी सुदेश के साथ रहता था वे दोनों शिव भगत थे, किन्तु संतान नहोने से चिन्तित रहते थे पत्नी के आग्रह पर उसने अपनी पत्नी की बहन धुस्मा के साथ विवाह किया जो परम शिव भक्त थी शिव कृपा से उसे एक पुत्रधन की प्राप्ती हुई इससे सुदेश को इर्शा होने लगी और उसने अवसर पाकर सौध के बेटे की हत्या कर दी भगवान शिव जी की कृपा से बालक जी उठा तथा धुस्मा की प्रार्थना पर वहाँ शिव जी ने सुदेव वास करने का वरदान दिया और वहाँ पर वास करने लगे और धुशमेश्वर के नाम से प्रसिद्ध हुए झाल